बहनोर भाईयों, देश को ब्रश्टा चार और काले धन रुपी दिमक से मुक्त कराने के लिए एक और सक्त कदम उठाना जरूरी हो गया है आज मध्यरात्री यानी 8 नवंबर 2016 की रात्री को 12 बजे से वर्तमान में जारी 500 रुपे और 1000 रुपे के करंसी नौट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे यानी ये मुद्राएं कानुनन अमान्य होगी 500 और 1000 रुपे के पुरानी नौटों के जरिये लेन देन की व्यवस्ता आज मध्यरात्री से उपलब्द नहीं होगी ब्रश्टाचार काले धन और जाली नौट के कारोबार में लिप्त देश विरोधी और समाज विरोधी तत्मों के पास मुझूद 500 रुपे, 1000 रुपे के पुराने नौट अब केवल कागज के एक टुकडे के समान रह जाएंगे ऐसे नागरीक जो संपत्ती, महनत और इमानदारी से कमा रहे हैं उनके हितों की और उनके हक की पूरी रक्षा की जाएगी ध्यान रहे कि 100 रुपे, 50 रुपे, 20 रुपे, 10 रुपे, 5 रुपे, 2 रुपे और एक रुपिया का नोट और सभी सिक्के नियमित है और लेन देन के लिए उपयोग हो सकते हैं उस पर कोई रोक नहीं है हमारे या कदम देश में ब्रस्टाचार, काला अधानिवं, जाली नोट के खिलाब हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं, सामाने नागरिक जो लड़ाई लड़ रहा है, उसको इससे ताकत मिलने वानी है इन दिनों में देश वाचियों को कम से कम तकलिप का सामना करना पड़े, इसके लिए हमने कुछ व्यवस्था की है पांसो और एक हजार रुपय के पुराने नोट, दस नवंबर से लेकर, 30 दिसंबर 2016 तक आप अपने बैंक या डाकगर पोस्ट ओफिस के खाते में बीना किसी दिमा के जमा करवा सकते हैं आपके पांस लगबग 50 दिनों का समय है, अतह नोट जमा करने के लिए आपको अफरा तफ्री करने की कोई आवशक्ता नहीं है आपकी धनरासी आपी की रहेगी, आपको कोई चिंता करने की जरुवत नहीं है पांसो रुपये या एक हजार रुपये के पुराने नोटों को खाते में डाल कर आप अपनी जरुरत के अनुसार फिर से निकाल सकते हैं केवल शुरू के दिनों में खाते में से दनरासी निकालने पर प्रती दिन 10,000 रुपया और प्रती सब्ता 20,000 रुपये की सीमा तै की गई है ऐसा नए नोटों की उपलब्दता को ध्यान में रखते हुए किया रहा है इस सीमा में आने वाले दिनों में बुद्धिक कर दी जाएगी खाते में जमा करने की सुविधा के साथ साथ एक दूसरी सुविधा भी दी जा रही है तत्काम आवशक्ता के लिए 500 और 1000 रुपय के पुराने नोटों को नए इवं मान्य नोट के साथ 10 नमबर से 30 दिसंबर तक आप किसी भी बैंक या प्रमूख और उपडाबगर हेड पॉस्ट ओफिस और सब पॉस्ट ओफिस के काउंटर से अपना पहचान पत्र जैसे की आधार कार्ड मतदाता कार्ड यानि की वाटर कार्ड राशन कार्ड पासपोर्ट पैन कार्ड इत्यादी सबूत की रुप में पेश करके आप नोट बदल सकते हैं प्रारम में 10 नवेंबर से 24 नवेंबर तक चार हजार रुपिया तक के पुराने पांसो एवं एक हजार रुपिये के नोट बदले जा सकते हैं 15 दिनों के बाद यानि 25 नवेंबर से चार हजार रुपिये की सीमा में बृद्धी कर दी जाएगी ऐसे लोग जो इस समय में सीमा के अंदर अर्थात 30 दिसंबर 2016 तक पुराने नोट किसी कारणवस अगर जमान नहीं कर पाए उनको 500 और 1000 रुपे के पुराने नोट बदलने का एक आखरी अवसर भी दिया जाएगा ऐसे लोग रिजर्व बैंक के निर्धारित आफिस में अपनी राशी एक गोशना पत्र यानि डिकलेरेशन फॉर्म के साथ 31 मार्ज 2017 तक जमा करवा सकते हैं 9 नवंबर और कुछ ठानों में 10 नवंबर को भी ATM काम नहीं करेंगे प्रारम में ATM से प्रती काड प्रती दिन निकाली जा सकने वाली राशी की सिमा 2000 रुप्या रहेगी फिर उसे कुछ अवदी के बाद बढ़ा कर 4000 रुप्या कर दिया जाएगा वैसे तो 500 और 1000 रुपे के पुराने नोट आज रातरी 12 बजे से कानूनी तौर पर खत्म हो जाएगे परंतु सामान्य जन जीवन की जरुनतों को ध्यान में रखते हुए मानविय दर्श्ट कौन से हमने इस प्रक्रिया में शुरू के 72 घंटों में यानि के 72 अवर्श मतलब की 11 नवंबर की रातरी 12 बजे तक नागरिकों के लिए कुछ विशेश विवस्ता की है जैसे 11 नवंबर की रातरी 12 बजे तक सभी सरकारी अस्पतालों में भुक्तान के लिए पूराने 500 या 1000 रुपिये के नोट स्विकार किये जाएंगे इस से वैसे परिवार जिन में कोई बिमार है उन्हें उप्चार में कोई बादा ना आए ऐसे विवस्तालों में ये दिए दवाई की दुकान की ववस्ता है तो डॉक्टर के दिये गए पर्चे पर पांसो और हजार के पुराने नोटों से दवा खरीदने की सुविधा भी 72 घंटे तक उपलबतर हैगी ऐसे ही 11 नवंबर की रात्री 12 बज़े तक रेलिवे के टिकेट बुकिंग काउंटर सरकारी बसों के टिकेट बुकिंग काउंटर और हवाई एड़ों पर एरलाइस के जो टिकेट बुकिंग काउंटर पर केवल टिकेट खरीदने के लिए पुराने नोट अर्थाद पांसो और हजार रुपिय के नोट स्विकार करने की छूट होगी ऐसा हमने उन परिवारों की जरुरतों को देखते हुए किया हैं जो इस समय यात्रा कर रहे होंगे केंद्र अत्वा राज्य सरकार द्वारा प्रमानित कोपरेटिव की दिनचेरिया की वस्तों की दुकान जैसे केंद्रिय भंडार, सफल और दुग्द विक्रय केंद्र, मिल्क पावरर ऐसे स्थानों पर भी 11 नवंबर की राद 12 बजे तक पुराने 500 और 1000 रुपे के नोट स्विकार करने की छूट होगी इस दौरान इन समस्थानों को प्रती दीन अपने स्टॉक और विक्री की सुचना रजिस्टर में रखनी होगी सार्वजनिक शेत्र पॉब्लिक सेक्टर के पैट्रोल एवं CNG गेस्टेशन रिटेल आउटलेट जहां पर पैट्रोल डीजर और CNG गेस्ट की विक्री के लिए भी 11 नवंबर की राद 12 बजे तक पुराने 500 और 1000 रुपे के नोट स्विकार करने की छूट होगी इस दौरान प्रतिदीद अपने स्टॉक और विक्री की सूचना रजिस्टर में रखनी होगी शब्दागरू, मशानगरू, क्रेमेटोरियम ऐसी जगों पर भी 11 नवंबर की राद 12 बजे तक पुराने 500 और 1000 रुपे के नोट स्विकार करने की छूट होगी अंतराष्टे हवाईडों पर विदेश से आ रहे, अब विदेश को जा रहे लोगों को अगर उनके पास पुराने 500 और 1000 के नोट है तो ऐसे नोटों की 5000 रुपिया तक की राष्टी को नई एवं मान्य करन्सी नोटों से बदलने की सुविधा दी जाएगी अंतराष्टे परेटकों को अंतराष्टे हवाईडो पर विदेश से मुद्रा या 5000 रुपिया तक के पुराने नोटों को नई एवं मान्य करंसी नौटों से बदलने की सुविधा दी जाएगी इन सारी सुविधाओं के अलावा मैं यह स्पष्ठ करना चाहूंगा कि इस पूरी प्रक्रिया में नौन कैश लेंदेन में यानि चेक से पेमेंट हो डिमांड राप से पेमेंट हो डेवीट या केडिट से पेमेंट हो अत्वा इलेक्ट्रोनिक फंट ट्रांस्फर में कोई रुकावट नहीं आएगी यह कारोबार पैसे चल पहले चलता था वैसा ही चालू रहेगा इन सारे इंतजाम के बावजूद हमारे इमांदार देश वास्यों को अगर तकलीप का सामना करना पड़ा तो अनुभव यह बताता है कि इस देश का सामान्य नागरिक देश की भलाई के लिए त्याग करने और कठिनाई सहने के लिए कभी भी पीछे नहीं रहता है जब मैं सुनता हूं कि कोई गरिब विद्वा लपीजी सबसीरी छोड़ने में आगे आती है यह त्याग एक रिटायर स्कूल टीचर में भी पाया जाता है जब वो पैंसन से स्वच भारत कोश में अपना योगदान देने को आगे आता है जब हम यह सुनते हैं कि गरिब आदिवासी मां बकरी बेचकर सोचाले बनाने के लिए पैसे लगा देती है एक फोजी अपने गाउं को स्वच्च गाउं बनाने के लिए 57,000 रुपे का दान देने के लिए आगे आता है मैंनो देखा है कि देश के सामान्य नागरिक की एक ही तमन्ना है कि वह कुछ भी कर गुजरने को तयार है बस देश का कल्यार हो अतह, ब्रश्टाचार, काला धन, जाली नोट और आतंग बात के खिलाप जंग में हम लोग थोड़ी सी कठिनाई वह भी कुछ दिनों के लिए तो जेल ही सकते हैं मेरा पूरा विश्वास है कि देश का प्रतेक नागरिक प्रश्टाचार के खिलाप सुची तांके इस महा यग्य में एक जूट हो करके, मिल करके, खड़ा होगा मेरे प्यारे देश वाचियों, दिवाली के पर्व के बात, अब इमानदारी के इस उत्सों में, प्रामानिक्ता के इस पर्व में, आप बढ़ चड़ करके हाथ बटाएं मेरा पूरा विश्वास है कि देश के सभी राजनितिक दल, राजनितिक कारकरता, सामाजिक, एमम सैक्षनिक संस्ताई, मीडिया, समाज के सभी वर्ग, इस महान कार्य में, सरकार से भी ज़्यादा बढ़ चड़ करके, भाग लेंगे, शकारतमत भुमिक आदा कराएंगे, बना के ही रहेंगे,